कहीं पे भी अगर दो लोगों के बीच में, दो अडल्ट लोगों के बीच में अगर शादी की बात होती है और वो किसी वजह से शादी तक नहीं पहुंच पाती है, मुझे नहीं लगता कि पूरी दुनिया में ये कहीं पे भी क्राइम है।
हाँ।
ऐसा कानून पूरे दुनिया में मुझे नहीं लगता कि है, लेकिन india में है।
Oh my God.
अगर कोई भी पुरुष किसी महिला को डिसीटफुल मीन्स से सेक्सुअल रिलेशनशिप में इंड्यूस करता है, या तो वो कहता है कि वो उससे शादी करेगा, या फिर वो कहता है कि वो उसकी नौकरी लगवा देगा, या फिर उसको कहता है कि उसको प्रमोशन दिलवा देगा, और इन किसी भी ग्राउंड्स पे या फिर इंड्यूसमेंट से उसके साथ सेक्स करता है तो उसको दस साल तक की पनिशमेंट हो सकती है।
हम्म। हम्म।
और शादी के प्रिटेक्स्ट में आप चलो सेक्सुअल रिलेशनशिप फिर भी समझ सकते हैं, बट ये क्या है कि किसी ने आपको बोला कि वो आपकी नौकरी लगवा देंगे और आप उनके साथ सेक्स कर लो, और अगर आप कर भी लेते हैं तो क्या आप अपनी उस चीज़ में विलिंगनेस नहीं कर रहे हैं? क्या आप डिसीजन मेकिंग पावर नहीं लगा रहे हैं कि आप किसी के साथ सिर्फ क्योंकि उसने बोला कि वो आपको नौकरी दिलवा देगा आप किसी के साथ सेक्सुअल रिलेशनशिप में जा रहे हैं? और अगर आप जा रहे हैं तो वो तो एक म्यूचुअल बेनिफिशियल सिचुएशन हो गई ना।
हम्म। राइट और वो अपने आप में ही मॉरली क्वेश्चनेबल है।
अगर वो यस, और अगर म्यूचुअली बेनिफिशियल नहीं है और अगर आप नहीं करना चाहते हैं, हमारे पास ऑलरेडी कानून है sexual harassment at work place का।
हम्म।
अगर कोई इंसान अगर आपको इस तरह का प्रोपोजिशन दे रहा है कि आप मेरे साथ सेक्स कर लीजिए, मैं आपकी नौकरी लगवा दूंगा या प्रमोशन करवा दूंगा, वो तो ऑलरेडी सेक्सुअल हैरेसमेंट के अंडर पीनलाइज्ड पीनलाइज होता है।
फॉल करता है। हाँ।
तो नहीं, वहाँ पे भी आप नहीं जाएंगे, आप एक्चुअली उस रिलेशनशिप को इस्टेब्लिश कर लेंगे, लेकिन अगर उसके बाद अगर आपको एडवांटेज नहीं मिल पाता है उसका, तो आप केस कर देंगे।
मतलब आप तो आप कंप्लेन करेंगे। मतलब आप एक इलीगल काम करेंगे।
um, ए, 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 एक एक इमोरल एक्ट मैं बोलूंगी, एक इमोरल एक्ट को एक क्रिमिनल चोला ओढ़ा दिया गया है अब हमारे कानून में, लेकिन पनिशमेंट सिर्फ आदमी को मिलेगी, औरत को नहीं मिलेगी।
काइंड ऑफ इलीगल ही हो गया बाउंड्रीज में है वो। इमोरल एक्ट कर लेंगे। हम्म हम्म
परसों मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की एक जजमेंट है जहां पे एक रेप केस को रद्द कर दिया गया, क्वॉश कर दिया गया, जहां पे 10 साल तक अफेयर था लड़के और लड़की के बीच में।
हम्म। ओके।
10 साल के अफेयर के बाद एक साल हो चुका था ब्रेकअप हुए हुए, उसके बाद ये लड़की कहती है कि इसने मेरे को 10 साल तक शादी का झांसा देकर रेप किया।
हाँ। ओ my God एक साल बाद।
ठीक है जी, ब्रेकअप के एक साल बाद, और टोटल 10 इयर्स का रिलेशनशिप।
तो आप एक साल तक सोए थे?
ठीक है, हाँ, नहीं ये तो नहीं बोल सकते ना लड़कियों को।
नहीं बट ये कितना गलत है राइट
आ, बिल्कुल। तो यहाँ पे अब आप एक चीज़ देखिए, 10 साल का रिलेशनशिप था, उस 10 साल के बिगिनिंग में जब पहली बार सेक्स एस्टैब्लिश हुआ होगा, उस टाइम पे क्या उसने शादी का बोला था या नहीं बोला था?
हम्म। हम्म।
This is the point of contention.
वो दस साल तक जो रिलेशनशिप चला उसमें she was also there दस साल तक, राइट?
She was also there दस साल तक।
वो कंटिन्यूड जो रिलेशनशिप है वो या किसी शादी के प्रिटेक्स्ट पे था या नहीं था, ये पॉइंट ऑफ कंटेंशन है।
हम्म।
क्या उस महिला ने प्रूफ दिए होंगे एफआईआर दर्ज करने के लिए, ये पॉइंट ऑफ कंटेंशन है।
राइट
चौथा, किस तरह का, क्या किसी तरह का मेडिकल दिया गया, ये पॉइंट ऑफ कंटेंशन है।
फ़िज़िकल प्रूफ
आंसर ये है कि कुछ भी नहीं दिया जाता। कहीं पे दो बच्चे की माँ बोल रही है, शादीशुदा औरत, कि उसको शादी का झांसा दिया गया।
ओहो हो।
कोई चेक्स एंड बैलेंसेस नहीं है कि कितनी कितनी ड्यूरेशन तक ये झांसा दिया जा सकता है। छः महीने, एक साल, दो साल, तेरह साल, पंद्रह साल, बीस साल। लेकिन महिला जाएगी,
तो शायद पांच साल बाद भी कंप्लेन करो तो भी वैलिड होगा।
जी बिल्कुल होगा। एंड दैट is सिर्फ जो स्टेटमेंट है उसी ग्राउंड पे एफआईआर दर्ज होती है, आदमी का अरेस्ट होता है, उसको सालों साल केस झेलना पड़ता है।
तो बिना evidence बिना प्रूफ के। अगर आपको ये क्लिप पसंद आई तो पूरे पॉडकास्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। Indulge and enjoy.